नमस्कार पिसंदोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक और नए वीडियो के साथ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मुर्गी में होने वाले सर्दी खासी जुखाम या फिर CRD बीमारी के भारे में जब भी मुर्गी में यह बीमारी लग जाता है अब दोस्तों देखेंगे मुर्गी में नाख से पानी आने लगता है मुर्गी छीकने लगती है और मुर्गी के आख से भी पानी आने लगता है इस दोरान दोस्तो मुर्गी में ये पहला stage होता है CID बिमारी का अगर आप सुबात में इसको treatment नहीं करते हैं अगर इसका ilaj नहीं करते हैं तो बाद में मुर्गी में सांस लेने में काफ़ ज़्याद तकलीफ होता है मुर्गी के सांस लाने में बलगम जम जाता है जिसके बाद से दोस्तो आप देखेंगे मुर्गी मुख खोल के सांस ले रही है और सांस लेले वक्त काफी sound भी आता है जैसे गर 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 टाइप का तो कभी कभी ऐसे situation से मुर्गी को बचाना मुश्किल भी हो जाता है अब दोस्तो बात करते हैं इसके इलाज के बारे में तो दोस्तो इसके ओपर यानि CRD बीमारी के इलाज के ओपर हमारे YouTube चैनल पर बहुत सारे ऐसे वीडियो बना हुआ है जिसमें हमने बहुत सारे अलग-अलग medicine के बारे में बताया है और उसको कैसे इस्तवाल करना है CRD बीमारी में तो वह सारे चीज के बारे में डिटेल्स में हमने जान करें दिया है तो वह जितना भी वीडियो है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आप वह सारा वीडियो जाके देख सकते हैं और अपनी मुर्गी में CRD बीमारी या फिर सरदी खासी जुखाम का जो प्रॉब्लम है उसका इलाज कर सकते हैं लेकिन दोस्तों कभी-कभी यह हो जाता है कि इलाज करने के बावजूत यानि सुरवाती स्टेज पे आप टीटमेंट कर चुके हैं लेना है उसके साथ आपको लेना है मौक्स 500 mg कैप्सूल मौक्स कैप्सूल जो कि 500 बहुत ही आसाने से बाद कर लिए इसका इस्ते हल कि इसे हैं कितने मातर में आपको इस्तुमाल करना सबसे पहले जो अपको लेना है प्राइब बता रहा हूं आप वह 100 मुर्गी के हिसाब से बता रहा हूं तो इसके हिसाब से आपके पास जितना भी मुर्गी है आप देख लेना अपना केल्कुलेशन करके कितना मेडिसीन आपको इस्तेमाल करना चाहिए तो 100 मुर्गी के लिए आपको पांस टैबिलेट लेना है अब दोस्तों नेक्स बात करते हैं इसको कैसे आपको इस्तमाल करना है तो इसको इस्तमाल करने के लिए दोस्तों आप फीट में मिलाके दोनों टैबिलेट को दे सकते हैं यानि जो मुर्गी को आप दाना खिलाते हैं उस दाने में आपको इस कैप्सूल को मिलाके देना होगा तो दाने में मिलाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है जो paracetamol tablet आपने लिया है जितना भी मात्रा में आपने लिया है सबसे पहले उस tablet को आपको तोड़ लेना है या फिर powder बना लेना है next आपने जो mox 500 का capsule लिया है उसको जब आप तोड़ेंगे तो इस अंदर में आपको जो powder मिलेगा उसको भी आपको निकाल लेना है यानि capsule को जब तोड़ लेंगे तो capsule के अंदर से powder निकल के आएगा तो उसको आपको निकाल के रख लेना है अब दोस्तों जैसे ही आपने powder कर लेंगे दोनों medicine का इसके बाद आपको क्या करना है राद भर के feed में यानि राद भर जो मुर्गी को आप दाना खाने के लिए देते हैं उस दाने में आपको ये दोनों medicine का powder मिला देना है जैसे 100 मोर्गी आपके पास है के लिए आप एक रद में 2 kg दाना इस्तावाल करते है या राद भर के लिए 2 kg दाना मुर्गी को खाने के लिए देते हैं उसके बाद दूसरे दिन morning यानि next day morning सुबह से लेके दोपेर तक जितना दाना आप इस्तमाल करेंगे, फिर से उतने दाने में आपको वो दोनो मैडिसिन को मिला देना है। जैसे आज रात से अगर आप मुर्गी को देना दाने में तो आज रात से लेके कल रात तक आपको continue medicine दोनों को देना होगा। दोस्तो पाने में मिला के देने में एक problem हो सकता है, जैसे अगर आप पाने में दोनों मैडिसिन को मिला के देंगे, तो जो पैरेसिट आमोल टैबलेट है, उसको आप जब पाने में घोलेंगे तो वो दोस्तो घुल जाएगा कुछ देर के लिए। लेकिन जब आप पाने को कुछ देर के रख देंगे तो फिर जितना मेडिसिन लाएगा वो दोस्तो नीचे बैठ जाएगा। तो यह दोनों मेडिसिन का फिर आप इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अगर आप पहली बार में ये दोनों मेडिसिन का इस्तेमाल कलना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं, उससे कोई पाबलिम नहीं है तो गहांस तो बस आज कर था ये एक छोड़ा से वीडियो, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना आप दोस्तों को सेर जरू कर देना, दोस्तों के चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कियो, तो स